हेलो अच्छो तो आज हम करने जा रहे हैं हमारा नाइंगत क्लास के मैस का चैप्टर नंबर वन का एक्ससाइज नंबर 1.6 जिसके इसके अंदर हमें पढ़ना है laws of exponents for real number यानि वास्तविक संख्हाओं के लिए घातांक नियम ठीक है तो इस exercise में हमें सबसे पहली बात तो यह वर्ड आया है यहां पर exponents क्या वर्ड आया exponents हिंदी में कहें तो घातांक तो सबसे पहले इसको समझ लेते हैं वैसे तो यह वर्ड आप लोगों ने पहले भी किया हुआ है class 8 में class 8 में आप लोगों ने exponent के बारे में पढ़ा है कि exponent क्या होते है ठीक है कि जिसे कोई भी नंबर है और उसके ओपर कोई power है ठीक है कोई नंबर है और उसके ओपर कोई power है तो उस इस पूरे term को हम बोलते हैं exponent हिंदी में कहते हैं घातांक अब हम इसे separately भी समझ ले थोड़ा सा कि अगर मैंने लिखा 5 की power 3 तो नीचे वाले को जिसकी power होते है इसको हम कहते हैं base और इसे हम बोलते हैं degree यानि इसे बोलते हैं आधार और इसे बोलते हैं घात ठीक है इसे बोलते हैं आधार और इसे बोलते हैं घात तो और इस पूरे को मिला के बोला जाता है घातांक यानिकी exponent ठीक है तो अब हमें इसमें ये समझना है कि हमें exponent के लिए laws यानि कि इसके कौन-कौन से नियम है हमें वो समझना है इस exercise के अंदर हमें exponent के laws को समझना है ठीक है तो exponent के laws कौन-कौन से हैं तो ये हम बात कर लेते हैं सबसे पहली बात तो आपको exponent समझ में आ गया ठीक है कि exponent क्या होता है कि कोई base होता है और उसके कुछ power होती है तो उस पूरे term को exponent बोला जाता है ठीक है तो अब हम समझते है कि इसके loss क्या क्या है वैसे तो ये चीजे आपने पहले भी की हुई है थोड़ा समय पहले आपको exponent solve करना समझा देता हूँ उसके बाद हम इसके loss को समझते है जैसे अगर ये powers whole number में है तो ये तो आपको पता ही है कि ये 3 बार multiply हो रहा है अगर मैं लिख रहा हूँ तो ये 7 बार 2 की बार 7 तो ये 7 बार multiply हो रहा है पर अगर मैं पावर लिख रहा हूँ माइनस में अगर मैं लिख रहा हूँ 3 की पावर माइनस 4 तो पावर माइनस का मतलब क्या होता है कि ये 1 अपॉन में चले जाता है ये पावर जब भी माइनस की होती है तो वो नीचे चले जाता है ठीक है यहां से एक नियम निकल के आता है हमारा कि A की पावर माइनस M बराबर होता है 1 अपॉन A की पावर M यह हमारा यहां से एक लॉ निकल के आता है जैसे हम यह पढ़ रहे हैं लॉज तो इसमें से एक लॉ यह है कि a की पावर माइनस m होता है 1 upon a की पावर m ठीक है इसके अलावा कई पर आपने ऐसे लिखा हुआ देखा है root यह जो root वाले numbers होते हैं अगर हम इने exponential terms में लिखें तब कैसे लिखते हैं ठीक है अगर root 5 है मैं इसे exponential terms में लिखना है तो कैसे लिखूँगा कभी जो root का मतलब क्या होता है यह root का मतलब होता है power 1 upon 2 power 1 upon 2 तो root 5 का मतलब होता है 5 की power 1 upon 2 ठीक है ऐसे अगर मैं लिखू root 7 तो यह इसका मतलब होता है 7 की power 1 upon 2 कई बार इसके यहाँ पर 3 लिखा होता है छोटा सा ठीक है यहां पे छोटा सा 3 लिखा होता है और तब अंदर कुछ भी लिखा होता है तो इसका मतलब होता है 12 की power 1 upon 3 ठीक है अगर root के बाहर ऐसे 3 लिखा हुआ तो यह power 1 upon 3 हो जाएगा अगर root के बाहर ऐसे 4 लिखा हुआ है तो इसकी power 1 upon 4 हो जाएगी तो यहां पे जितना लिखा होता है वो उतने upon में पावर चले जाती है ठीक है अगर मैं लिखूँ 8 की अंडर रूट यह 5 रूट 8 की पावर 3 तो इसको मैं जब exponential term में लिखूँँगा तो मैं लिखूँँगा 8 की पावर 3 अपावर 5 ठीक है 3 उपर होगा और यह 5 1 upon में चले जायगा जैसे कि पावर आपको पता है रूट की जो पावर होते है वो 1 upon में होती है जब कुछ नहीं लिखा है तो रूट के नीचे 2 आता है 3 लिखा तो 1 upon 3 4 लिखा तो 1 upon 4 और 5 लिखा तो 1 upon 5 तो ये आप exponential term में इनको change कर रहे हैं root वाले numbers को ठीक है तो ये बात है आपको समझ में आगी होगी कि इनको exponential term में कैसे change करते हैं ये सारे exponential term है ठीक है तो अब हमें इनके laws समझने हैं ठीक है इनके laws आप लोग वैसे पहले भी पढ़ चुके हैं और मैं आप लोगों को फिर से एक बार करा देता हूँ ये आप लोगों को समझ में आगया होगा ठीक है इसके आगे आपने ये laws पढ़े होंगे कि a की power m into a की power n एक की power m plus में n यानी कि अगर कोई दो number है ये एक exponential term है और ये भी एक exponential term है ठीक है ये एक exponential term है और ये भी एक exponential term है और अगर दोनों के base same है नीचे यानी कि नीचे वाले number same है base और इनके बीच मुआ लिए हो रही है तो इनके power जो होजाते हैं add हो जाते हैं ठीक है तो इनके power क्या हो जाते हैं add जैसे कि अगर मैं लिखना चाहूं 5 की power 3 into 5 की power 7 तो अब हम देख सकते हैं नीचे same है यहाँ पे जैसे a था यहाँ a था वही दोनों variable यह हम कुछ भी ले सकते हैं इनकी जगा variable ठीक है न तो अगर a की value 5 है माल लेते हैं तो अगर यह 5 हो गया और 5 की power 3 into में 5 की power 7 तो जब अगर base same होगा तो आपको क्या करना है नीचे 5 लिखना है और यह 3 और 7 को add कर देना है और यह बन जागा 5 की power 10 ठीक है तो ऐसा कुछ भी हम ले सकते हैं तो यह एक पहला लोग हो गया दूसरा same a की power m बस multiply के जगा अगर divide हो जाए और a की power n तो यही power जो हो जाती है वो minus हो जाती है ठीक है तो यही power क्या हो जाती है minus हो जाती है तो 5 की power अगर मैं लिखना हूँ वही 5 की power 7 या 8 divide में 5 की power 2 तो क्या आएगा 5 की power 8 में से 2 minus कर देंगे और यह बन जाएगा 5 की power 6 ठीक है अच्छा अगर यह उल्टा होता 5 की power 2 divide में 5 की power 8 यह ऐसा होता तब हम क्या करते तो हम 5 की power 2 में से 8 भटाते और यह 5 की power minus 6 आता और 5 की power minus 6 आता तो अभी मैंने बताया था आपको जब यह minus में होता है तो हम इसको one upon में लिख सकते हैं तो यह one upon में five की power six बन जाता है ठीक है तो चाहे आगे बढ़ा हो चाहे पीछे हो कैसे करना है आपको समझ में आ गया अगर आगे बढ़ा है पीछे छोटा है तो आपने minus किया positive exponent आया ठीक है यहाँ पर कैसे exponent आया negative exponent और negative exponent जो होता है इसको आप one upon में करके positive बना लेते हैं ठीक है तो यह पहला नियम हो गया आपका यह दूसरा हो गया ठीक है a की power m into a की power n is equal to होता है a की power m plus में n अब a की power m divide में a की power n बराबर होता है a की power m minus में n ठीक है तीसरा a की power m और उस पूरे की power n ठीक है a की power m और उस पूरे की power n यह बन जाता है a की power m into n यानि powers की क्या हो जाती है multiply power के उपर power power के उपर power दिखे तो power की multiply कर देनी है ठीक है अब मैं इसको लिख सकता हूं जैसे 3 की पावर 7 और उसकी पावर 5 तो इसका मतलब हो जाएगा 3 की पावर 7 इंटू में 5 यानि 3 की पावर 75 ज़ा 35 ठीक है जब आपको ऐसे पावर के उपर पावर दिखते है तो आप पावर की मल्टिप्लाई कर देते हैं अब एक बात और समगने वाली है इसमें एक फर्क आपको हमेशा याद रखना है मैंने एक बार लिखा 3 की पावर 7 और उसकी पावर 5 अब मैं पूछे इन दोनों में क्या फर्क है तो आपको इस फर्क को हमेंसे याद रखना है ये दोनों सेम नहीं है ठीक है ये दोनों सेम नहीं है इसका मतलब तो ये है कि 3 की पावर 7 इंटु में 5 है पर इसका मतलब क्या है कि 7 की पावर 5 है ठीक है पहले आप 7 की पावर 5 सॉल्फ करेंगे और उसके फिर वो 3 की पावर बनाएंगे उसको ठीक है तो यह कितना आ जाएगा यह आ जाएगा जैसे यह बन गया 3 की पावर यह बन जाएगा 3 की पावर 16807 यह तो बना 3 की पावर 35 पर यह बना 3 की पावर 16807 क्योंकि यह क्या हो रहा है यह पावर की मल्टिप्लाई हो रही है जब ब्रैकेट एक ब्रैकेट के अंदर पावर दिख रही है एक ब्रैकेट के बाहर ठीक है तो यह पावर की मल्टिप्लाई हो रही है पर यहां पर पावर के ऊपर पावर है मतलब इस 3 की पावर 7 है और इस 7 फर्क है, ऐसा होगा तब हम multiply करेंगे, ऐसा होगा तब हम multiply नहीं करेंगे, ठीक है, तब हम powers की multiply नहीं करेंगे, multiply कब करेंगे, जब ऐसे bracket में होगा, कि एक power है, फिर bracket और उसके उपर दूसरी power, तब हम इन power की multiply करेंगे, या यह कुछ इस तरीके से लिखे भी हो सकते हैं कि 3 की power 7 गुना में 5 ऐसे लिखे हैं तो direct multiply करी सकते हैं ठीक है पर power के उपर एक और power इस तरीके से लिख रहा है तो वो अलग चीज है ठीक है ना तो तीसरा यहां पर हमारा तीसरा लोग यही बनता है कि power 3 A की power M और bracket में उसकी पूरे की power N तब बनता है A की power M into में N यह बात आपको याद रखनी है ठीक है और इन दोनों के बीच में difference भी याद रखना है अब हम आगे बढ़ते हैं हमारा next law ठीक है यह सब आप note करते रहें साथी साथ अब है कि A की power M into B की power M अब नीचे बेस अलग अलग है पर power दोनों की same है ठीक है बेस अलग अलग है पर power दोनों का same है तब क्या करते हैं तो पहले multiply कर देते है और पूरे की power same आजाती है ठीक है अगर मैंने लिखा 2 की power 7 into 3 की power 7 तो यह बन जाएका 2 into में 3 की power 7 यानि 6 की power 7 यानि कि अगर बेस अलग अलग है पर power same है तो multiply हो रहा है तो multiply कर देंगे और पूरे की power same कर देंगे और अगर यह divide भी हो रहा होता तो हम divide करके कर सकते हैं कि 2 की power 7 divide में 3 की power 7 यह दिवाइड में भी काम करती है ठीक है तो यह बन जाता 2 upon 3 की power 7 हम ऐसे भी लिख सकते इसे ठीक है तो बस यह है तो यह हमारे कुछ नियम थे अब इसके basis पे हमें exercise करनी है तो अब हम कर रहे है example number 21 ठीक है example number 21 में हमें यह simplify कर रहा है ठीक है पहला इसका पहला part है 2 की power 2 upon 3 dot यहाँ पे dot का मतलब multiply होता है हम यह से याद रखने है dot का मतलब क्या होता है multiply ठीक है न dot यानि multiply 2 की power 1 upon 3 तो अभी हमने कुछ law सीखे कुछ नियम सीखे कि exponent को कैसे solve करते है तो मैंने अभी आपको एक इसको आप identity भी बोल सकते है कि यह identity है ठीक है न law बोलो identity बोलो तो यहाँ पे identity क्या थी हमारे की a की power m into a की power n यहाँ पे base same है यहाँ पे आप देख सकते है base same है और multiply हो रहा है तो जब a की power m into a की power n होता है तो a की power m plus n ययनि की power जो हो जाती है वो add हो जाती है तो यहाँ पे भी हमें वही करना है 2 की power 2 upon 3 into 2 की power 1 upon 3 यह बन जागा 2 की power 2 upon 3 plus में 1 upon 3 यानि इनकी power जो है वो add हो जाएंगे ठीक है और आप जब इनकी powers को add करेंगे तो देख सकते हैं दोनों के नीचे 3 है तो ये दोनों का LCM 3 आ जाएगा और उपर भी आ जाएगा 2 प्लस 1 ठीक है fraction solve करने आते होगे आपको plus minus तो ये बन जाएगा 2 की power 3 upon 3 और 3 से 3 कट जाएगा और ये बनेगा 2 की power 1 और 2 की power 1 कितना होता है 2 तो इसलिए हमारा answer इसका कितना आ गया 2 अब हम करते हैं इसका second part, second part में है 3 की power है 1 upon 5 और उस पूरे की power है 4 तो मैंने आपको बताया था a की power m और उसकी power n तो होता है a की power m into में n यानि कि जब power की उपर power ऐसे bracket power bracket power होता है तो power की multiply हो जाती है तो यहाँ पर भी आपको करना है 3 की power 1 upon 5 into में 4 तो जब आप इनकी power की multiply करेंगे तो बने जगा 3 की power 4 upon 5 तो यह आगे आपका 3 की power 4 upon 5 तो यह आपका हो गया second part ठीक है तो हम यहाँ कर लेते हैं इसको third part को 7 की power 1 upon 5 divided by 7 की power 1 upon 3 तो यहाँ पर identity क्या लग रही है यहाँ पर identity हमारी लग रही है तो यहाँ पर divide में a की power n होता है a की power m minus n तो यहाँ पर divide हो रहा है तो divide में power क्या हो जाती है minus ठीक है तो यहाँ पर हम करेंगे 7 की power 1 upon 5 divide में याणि divide मतला minus याणि कि यहाँ पर power क्या हो जाएगी minus power minus हो जाएगी 1 upon 3 तो 7 की power 1 upon 5 minus 1 upon 3 तो यहाँ बन जाएगा 7 की power आप यह minus यह fraction solve करनी है ठीक है तो fraction कैसे solve करते हैं यह आपको पता होनीची है कि आप इसमें cross multiply कर सकते हैं कि 3 को इधर multiply करेंगे तो 3 बन जा 3, 5 को उधर करेंगे बीच में sign ने minus का तो पहले minus लगा दो और उधर आजाएगा 5 और नीचे आप उसमें multiply कर दो 5, 3 जा 15 तो यहाँ गया 7 की power 3 minus 5 upon 15 तो इसको solve करेंगे तो यह बनेगा 7 की power minus 2 upon 15 और power क्योंकि minus में है तो उसको plus में change करने के लिए आपने क्या किया उसको पलट दिया 1 upon में कर दिया तो जब आप 1 upon में लिखेंगे तो 7 की power 2 upon 15 यह आपका answer आगया ठीक है तो 1 upon 7 की power 2 upon 15 और आप चाहें तो इसको bracket में करके लिख सकते हैं आप इसको bracket में लिख सकते हैं कि 1 upon 7 पूरे को लिख सकते हैं कि power 2 upon 15 आप इस answer को ऐसे भी लिख सकते हैं तो इसी के साथ इसका तीसरा पार्ट भी हो गया ठीक है और लास्ट इसका पार्ट जो है वो समझ लेते हैं 4th पार्ट 4th पार्ट में क्या हो रहा है 13 की पावर 1 upon 5 यहां पे भी dot लगा हुआ dot का मतलब multiply multiply 17 की पावर 1 upon 5 तो आप देख सकते हैं यहां दोनों के बेस अलग अलग है पर पावर सेम है तो अभी हमने ऐसी आइडेंटिटी भी करी थी मैंने आपको आइडेंटिटी बताई थी a की पावर m multiply में b की पावर m तो क्या होता है पहले multiply हो जाती है और पूरे की पावर क्या जाती है m तो यहां पर भी कुछ ऐसे हो रहा है 13 की 13 की पावर 1 upon 5 इंटू 17 की पावर 1 upon 5 तो क्या होगा 13 इंटू 17 पहले multiply हो जाएगा और पूरे की पावर क्या जाएगी 1 upon 5 तो इनकी गुना कर दो और 13 से बन जा 91 और 13 बन जा 13 और 9 कितना होता है 22 और इसके पूरे की पावर कितने हो जाएगी 1 upon 5 तो यह आपका answer हो गया ठीक है तो इसके साथ हमारा example number 21 हो गया अब हम exercise पे आते हैं ठीक है अब आता हमारा exercise 1.6 जिसके question number 1 में हमें value find करनी है किसकी पहले पहला question हमें दे रखा है 64 की power 1 upon 2 हमें इसकी value निकालनी है तो भाई 64 की power 1 upon 2 इसे हमें solve करना है ठीक है तो इसे कैसे करेंगे इसकी value कैसे find करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका जो हमें power दे रखा है ये 1 upon fraction में दे रखा है और fraction की power को हमें solve करना कैसे आता है अभी मैंने एक आपको समझाया था कि power 1 upon 2 का मतलब root भी होता है root 64 ठीक है और root 64 का मतलब है कि हमें इसका under root निकालना है ठीक है तो इसका under root कितना होता है 8 क्योंकि 64 किसका square होता है 8 का तो इसलिए इसका answer कितना है 8 पर हमें ये question इस तरीके से नहीं करना हमें ये question उन identities के हिसाब से करना है जो हमें अभी इस exercise में सिखाई गई है तो हमें identities इस्तिमाल करके इस question को solve करना है यहाँ पर हमें यहाँ पर 1 upon 2 दे दिया तो हमने असानी से कर दिया पर यहीं पर कुछ और values हो जाती है तब हमें थोड़ा भी मुस्किल पड़ जाती है इसलिए हमें identities लगा के ही करना है जिससे असान भी रहता है इसे करना और हम कैसे भी typical questions को solve कर सकते हैं तो जैसा कि इसके उपर power लिखिए 1 upon 2 तो मैं जो 64 है 64 को मैं 8 की power 2 लिख सकता हूँ ठीक है 64 को मैं 8 की power 2 लिख सकता हूँ और उसके उपर कितनी power है 1 upon 2 फिर हमने identity सीखी थी अभी अभी कि identity में हमने सीखा था a की power m और उसकी power n होती है तो आप power की multiply कर देते हैं ठीक है power के उपर power होती है तो आप power की multiply कर देते हैं तो यहाँ पे 8 की power 2 और उसकी power 1 upon 2 multiply करेंगे तो यहाँ पे answer आ जाएगा 8 क्योंकि 2 से 2 कड जाएगा एक 2 उपर है एक fraction में 1 upon में तो 2 से 2 card देंगे और answer आजागा आपका 8 तो यह आपका exercise का पहला question हो गया पहला का first part इसका second part second part में बोला है 32 की power 1 upon 5 ठीक है? 32 की power 1 upon 5 अब अगर आपको यह इस तरीकी से करने के लिए बोला जाता है थोड़े आप मुश्किल में बढ़ जाते हैं ठीक है? तो 32 की power 1 upon 5 मैं ऐसे भी समझा सकता हूं कि 32 की power 1 upon 5 का मतलब है यहाँ पे 5 root 32 है ठीक है? 5 root 32 और 32 को आपको ऐसे break करना है factor में जो 5 बार जिसका मतलब जिसे pair बनाते हैं तो 5 का collection आपको बाहर निकालना है इसका ठीक है? तो जो की बाहर आया के कितना बनेगा? 2 पर मैं इसको identity वाले तरीके से करना जाद अच्छा समझूँगा तो अगर मैं इसको लिखना चाहूं 32 की power 1 upon 5 को तो 32 होता है 2 की power 5 32 क्या होता है? 2 की power 5 चाहें तो आप करके देख सकते हैं ठीक है? आप करके देख सकते हैं कि 32 को 2 से divide करेंगे 16 आएगा फिर 2 से divide करेंगे 8 आएगा फिर 2 से divide करेंगे 4 आएगा फिर 2 से divide करेंगे 2 आएगा और फिर 2 से divide करेंगे 1 आएगा तो आप देख सकते हैं 5 बार आपने 2 का इस्तमाल किया ठीक है 5 बार आप जब 2 का इस्तमाल करेंगे तब जाके यह 32 बनेगा तो 2 की पावर 5 और उसकी पावर 1 अपॉन 5 तो identity हमने सीखी है A की पावर M और उसकी पावर N तो A की पावर M into में N तो 2 की पावर 5 उसकी पावर 1 अपॉन 5 तो पावर मल्टिप्ला हो जाएगी 5 से 5 कड़ जाएगा और आंसर आजाएगा 2 ठीक है और इसी का थर्ड पार्ट इसी का थर्ड पार्ट ऐसा ही है बिल्कुल same to same इसमें दे रखा है 125 की पावर 1 अपॉन 3 125 की पावर 1 अपॉन 3 तो इसको भी मैं करा सकता हूँ इसको आप करेंगे तो यह 125 जो होता है 5 की पावर 3 होता है 125 जो होता है वो 5 की पावर 3 होता है और उसकी पावर 1 अपॉन 3 तो आइडेंटिटी आपको पता है A की पावर M और उसकी पावर N तो a की power m into में n तो यहाँ पर आप क्या करेंगे 5 की power 3 और उसकी power 1 upon 3 3 से 3 कड़ जाएगा तो answer आजागा 5 की power 1 यानि की 5 तो यह आगया इसका answer तो यह हमारा हो गया question number 1 अब हम इसके आगय करते है question number 2 तो यह question number 2 जो है यह भी question number 1 की तरह ही है इसमें भी हमें find करनी है value किसकी value 9 की power 3 upon 2 9 की power 3 upon 2 हमें इसकी value find करनी है ठीक है तो आपको पता है कि जो 9 होता है इसको मैं 3 की power 2 लिख सकता हूँ और उसकी power कितनी है 3 upon 2 ठीक है 3 की power 2 और उसकी power 3 upon 2 तो यह बन जाएगा यहाँ पर भी identity क्या लग रही है आपको पता है a की power m और उसकी power n तो बन जाता है a की power m into में n तो अब यहाँ पर आप करेंगे 3 की power 2 into में 3 upon 2 तो 2 से 2 कट जाएगा तो बचेगा 3 की power 3 और 3 की power 3 जब आप solve करेंगे तो 3 into 3 into 3 आंसर आएगा 27 ठीक है अब इसका second part second part में क्या दे रखा है 32 की power 2 upon 5 second part में दे रखा है 32 की power 2 upon 5 तो 32 को मैं लिख सकता हूँ 2 की power 5 और उस पूरे की power है 2 upon 5 ठीक है तो identity हमें पता है identity बार बार हम लिख रहे हैं आपको याद हो जाने चीए यह identity a की power m और उसकी power n तो बन जाता है a की power m into में n ठीक है तो 2 की power 5 into में 2 upon 5 तो 5 से 5 कट जाएगा और बनेगा 2 की power 2 यानि 2 into 2 और 2 into 2 होता है 4 तो इसका answer आ गया 4 ठीक है अब करते हैं इसका 3rd part 3rd part में हमें दे रखा है 16 की power 3 upon 4 16 की power 3 upon 4 तो अब आपको इसमें एक बात याद रखनी है 16 के लिए 16 के लिए हमेशा आप एक बात याद रखना 16 जैसे बोलते हैं तो हमें याद समझ में आता है 4 की power 2 कि 4 का square होता है 16 ठीक है हम direct समझते है 4 की power 2 पर एक बात और याद रखना है कि इसकी एक और value होती है इसको हम 2 की power 4 भी बोल सकते है ठीक है 16 जो होता है वो 4 की power 2 भी होता है और यही 2 की power 4 भी होता है चाहे आप 4 को 2 बर multiply कर लो या 2 को 4 बर multiply कर लो 16 ही आता है 2 तूजा 4 तूजा 8 तूजा 16 ठीक है और 4 तूजा 16 तो हमें इन में से कौन सी value लेनी है वो इस question में depend करता है क्योंकि नीचे यहाँ पर देख सकते हैं आप power 4 है तो आप यहाँ पर power 4 वाला ही लो तो 16 को मैं लिख सकता हूँ 2 की power 4 और उसकी power 3 upon 4 तो फिर से identity लगेगी identity आप हर बार लिखेंगे ठीक है a की power m और उसकी power n तो a की power m इंटू में n तो यह बनेगे 2 की power 4 इंटू में 3 upon में 4 4 से 4 काड़ देंगे 2 की power 3 और 2 की power 3 जो होता है 2 इंटू 2 इंटू 2 जो की बराबर होता है 8 के 2 तू जा 4 तू जा 8 तो इसका answer आ गया 8 ठीक है और इसका last part यानि fourth part है 125 की power minus 1 upon 3 ठीक है 125 की power minus 1 upon 3 जब आप इसे solve करेंगे तो 125 जो होता है 5 की power 3 होता है और उसकी power है minus 1 upon 3 फिर से identity identity वही है a की power m और उसकी power n a की power m इंटू में n तो यहाँ पर लग जाएगा 5 की power 3 इंटू में minus 1 upon 3 3 से 3 काड़ देंगे 5 की power minus 1 और 5 की power minus 1 का मतलब होता है 1 upon 5 ठीक है power जब minus से plus मिलाएंगे तो इसको इसका reciprocal कर देंगे तो इसी के साथ यह आपका question number 2 भी खतम अब हमें करना है question number 3 तो अब हम आ जाते हैं अपने chapter के last question पे ठीक है जोगे question number 3 है जिसके अंदर हमें simplify करना है ठीक है इस question को हमें simplify करना है जिसमें लिखा हुए 2 की power 2 upon 3 dot dot का मतलब मैंने आपको हर बर बताया कि multiply होता है into में 2 की power 1 upon 5 अब मैं इसको solve करूँगा तो हमें पता है ये dot का मतलब multiply होता है तो हम पहले ही identity लिख लेते हैं कि a की power m into में क्योंकि यहां पे दोनों base same है और dot का मतलब multiply होता है तो a की power m into a की power n बराबर होता है a की power m plus में n ठीक है तो power यहां पे क्या हो जाती है add तो यहां पे आप करेंगे 2 की power 2 upon 3 और इसमें multiply हो रहा है 2 की power 1 upon 5 तो आप इनको add कर देंगे 2 की power 2 upon 3 plus 1 upon 5 तो यह बन जाएगा 2 की power cross multiply आती होगे आपको तो आप इसको cross multiply कर सकते 5 को 2 से multiply करेंगे 10 3 को 1 से multiply करेंगे 3 बीचवे plus और नीचे आप इसमें multiply करेंगे तो 5 से रहे जा 15 तो यह बन जाएगा 2 की power 13 upon 15 तो यह आपका answer हो गया ठीक है इसका second part second part में कह रहा है 1 upon 3 की power 3 और उस पूरे की power है 7 ठीक है तो आपकी यहाँ पे 2 identities लग रही है तो आप identities लिख लो कि यहाँ पे कौन कौन सी identities लग रही है पहली identity यह कि अगर 2 अलग अलग number है और उनके उपर same power है ठीक है और यह divide हो रहा है तो हमने इसको कुछ multiply के form में कुछ ऐसा लिखा था a की power m into b की power m तो वो हो जाता है a into b की power m मैंने अभी आपको थोड़ी ज़र पहले यह वाली identity बताई थी अगर हम इसको उल्टा करें तो यह ऐसा भी तो हो सकते हैं कि जो multiply हो रहा हम उसको ऐसे खोल के भी लिख सकते हैं यह खुला हो आए तो हम इसको बंद कर सकते हैं तो यह बंद है तो इसको खोल भी सकते हैं तो जो चीज multiply के लिए होता है वही चीज से divide के लिए भी होता है कि अगर divide में ऐसा हो रहा है कि a upon b की power m तो मैं इसको लिख सकता हूँ a की power m upon में b की power m ठीक है a की power m upon में b की power m पहली identity तो यह हो गई और दूसरी identity आपको पता है a की power m और उसकी power n तो power के उपर power जब होती है तो multiply हो जाती है ठीक है तो फिलाल सबसे पहली बात तो यहाँ पर यह बन जाएगा 1 की power 7 upon में 3 की power 3 और उसकी power 7 क्योंकि अभी मैंने बता है कि जब power दोनों के उपर होती है तो आप उसको अलग लग भी लिख सकते है तो आप इसको 1 की power 7 में लिख सकते हैं और इस पूरे term के उपर भी 7 लिख सकते है ठीक है अब यहाँ पर यह वाली identity लग जाएगी तो 1 की power तो जितनी मर्जी कर लो आप वो 1 ही रहता है 1 की power कुछ भी हो वो 1 ही रहता है 1 की power 7 भी कितना आएगा 1 और नीचे जो आएगा वो 3 की power क्योंकि power और bracket power है तो इसलिए power के multiply कर देंगे और यह बन जागा 1 upon 3 की power 21 ठीक है और last में आप चाहें तो इसको वापिस पूरा close कर सकते हैं और पूरे की power 21 लिख सकते हैं क्योंकि आपको पता है कि 1 की power कितनी भी रखो तो 1 ही आता है तो मैं इसको 1 की power 21 भी लिख सकता हूँ तो जब यह 1 की power 21 और यह 3 की power 21 बनेगा तो bracket लगा के आप पूरे के उपर भी लिख सकते हैं ठीक है अब इसका थर्ड पार्ट थर्ड पार्ट में है 11 की power 1 upon 2 upon में 11 की power 1 upon 4 ठीक है 11 की power 1 upon 2 upon में 11 की power 1 upon 4 तो यहाँ पे आपकी identity कौन सी लग रही है A की power M डिवाइड में A की power N तो होता है A की power M minus N तो यहाँ पे 11 की power 1 upon 2 minus 1 upon 4 तो जब आप इसको solve करेंगे cross multiply कर दो 4 बन्जा 4 minus 2 बन्जा 2 और नीचे 4 तू जा 8 तो 11 की power आजाएगी 2 upon 8 और 2 upon 8 का आप solve करेंगे काट के तो यह बन्जाएगा 11 की power 1 upon 4 ठीक है तो यह answer आगया 11 की power 1 upon 4 अब हमें इसका last part करना है तो मैं यह वाला रब कर रहा हूं इसके आगे यह last हमारे chapter का last question बचा ठीक है 7 की power 1 upon 2 dot 8 की power 1 upon 2 इस dot का मतलब आपको पता है multiply होता है तो identity a की power m into b की power m ठीक है is equal to होता है a into b की power m तो यहाँ पे 7 की power 1 upon 2 into 8 की power 1 upon 2 बन जाएगा 7 into 8 की power 1 upon 2 यानि 56 की power 1 upon 2 तो इसी के साथ हमारा chapter खतम होता है ठीक है तो इसी के साथ हमारा chapter खतम होता है पर ये chapter इतना ही नहीं है ठीक है? बुक से हमने NCRT से सारी चीज़े खतम कर ली सारे सारे question कर ली है exercise के सारे examples कर ली है पर अभी भी इतना काफी नहीं है हमें अपने exam को face करने के लिए और भी बहुत सारे extra questions करने पड़ते हैं ठीक है तो वो भी मैं करा हूँ आपको पर वो हमारी paid classes में होंगी ठीक है तो मैं आपको बता देता हूँ सारी details अब इसके आगे जो हमें करना है ठीक है ये तो हमने NCRT कवर कर लिया पर इसके अलावा हम RD Sharma and PK Girl ठीक है और भी कोई refresher books हैं तो मैं वो भी आपको cover कराऊंगा ठीक है हम हर एक चीज करेंगे हम इस chapter के हर एक कोने से जितने भी question निकल सकते हैं जो भी आपके exam में चाहिए वो आपके school के exam हो चाहिए आप किसी competitive level पे इस चीज को पढ़ रहे है मैं जाते हैं math quiz में या और किसी चीज में हम वो सब चीज कवर करेंगे by these books and इसके अलावे भी और कोई books हैं तो मैं वो भी cover करूँगा पर वो हमारा paid course के अंदर होगा ठीक है जिसकी मैं detail आपको दे सकता हूँ तो वो paid course आपका YouTube पे नहीं होगा वो आपका हमारे website पे जो की है waspstudy.com ठीक है waspstudy.com पे आप जाएं वहाँ पे आप login करें ठीक है sign up करके login करेंगे और उसके बाद आप हमारे course को purchase कर सकते हैं ठीक है और उस course के अंदर आपको मैं इसके extra questions भी कराऊंगा जो की हमने यहाँ पे फिलाल discuss नहीं किये ठीक है हमने book तो पूरी cover कर ली NCRT पर NCRT के अलावा भी जो हम advanced section इसका कर सकते हैं और ठीक है improved version वो हम इसके paid course में करेंगे जो की हम करेंगे सिर्फ waspstudy.com पे ठीक है और इससे ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरे number पे call करके मुझसे पूछ सकते है इस number पे आप call करके आप अपने course के बारे में जानकारी ले सकते हैं या आपको login में या किसी वी चीज में कोई problem आती है तो आप उस बारे में भी में से पूछ सकते है ठीक है तो I hope आप लोगों को ये chapter समझ में आया होगा Thank you for watching